तो दोस्तों, एक स्टॉक जिसने कमाल कर रखा है, धमाल कर रखा है और परेशान भी कर रखा है, उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। जी हाँ, yes we are going to talk about CDSL। इस स्टॉक ने कमाल इसलिए कर रखा है क्योंकि अगर आप इसकी अप्रैल लो से अभी तक की रैली देखेंगे तो 600% की रैली है। इसका मतलब है अगर आपने सौ रुपये लगाए होते तो आपके 600 रुपीज़ बन चुके होते। ये है कमाल। धमाल इसलिए क्योंकि अगर आप इसका डेली टाइम फ्रेम चार्ट देखेंगे तो daily on the daily, almost on the daily basis it is you know a very very good trending looking chart. तो इसीलिए इसने यहाँ पे धमाल कर रखा है। जो ट्रेडर्स है उनको भी काफ़ी अच्छा मौका मिल रहा है और जो इन्वेस्टर्स है वो तो अच्छा जो पैसा कमा रहे हैं वो अलग ही है। और अगर वापस उसी चार्ट पे चले, परेशान इसलिए कर रखा है क्योंकि जिन इन्वेस्टर्स ने ये रैली मिस कर दी है उनको काफ़ी परेशानी हो रही है अभी ये समझने में कि अभी करंट लेवल्स पे इसको इन्वेस्ट करा करा जा सकता है कि नहीं। तो इसीलिए मैं सारे आंसर्स आपको देने वाला हूँ अगले दो तीन मिनट में टेक्निकल के फॉर्म में, ताकि आपको समझ में आ जाएगी कि क्या करना है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी connecting the dot process theory और उसी का मल्टीपल टाइम फ्रेम का यूज करते हुए हम समझने की कोशिश करते हैं कि CDSL का short term target, long term target क्या हो सकता है, short term support, long term support क्या हो सकता है और करंट लेवल पे क्या आपको इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं। तो चलिए इसे शुरू करते हैं अपनी theory connecting the dot process की। और पहला टाइम फ्रेम चार्ट जो हम लेने वाले हैं वो monthly time frame chart. Guys, ये चार्ट बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत अमेजिंग है। उसका रीज़न सिंपल है। अगर आप ये कैंडल से देखेंगे, ये जो पर्टिकुलर कैंडल है, ये कैंडल आपको एक मार्च 2020 की कैंडल है। ये कैंडल का लो था, अगर आप ऊपर देखेंगे 179, 179 के बाद जितने भी मंथ्स हुए हैं, ऑलमोस्ट 17 मंथ्स पास हो गए हैं। वो अप्रैल you know 2020 के बाद से 17 मंथ्स ऑलरेडी हमने पास कर लिए। किसी भी मंथ का इसने प्रीवियस मंथ में लो ब्रीच नहीं किया है कैंडल पे। अगर आप देखेंगे, इतना इंटरेस्टिंग, इतना पावरफुल चार्ट है ये, तो आपको समझ में आएगा जो इसमें इनलाइन स्ट्रेंथ थी वो इसलिए इतनी ज़्यादा थी क्योंकि हर मंथ ने प्रीवियस मंथ के लो को रिस्पेक्ट करा है। लेकिन हमारे लिए इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ स्टडी वाली वो है कि आपका अगर करंट मंथ का लो देखेंगे that is seven nine seventy five, और यही हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा। अगर हम हाइपोथेटिकली मान के चले कि जुलाई मंथ में 975 नहीं ब्रीच करता है तो 975 would be the support for the month of July and August, दो महीने के लिए। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी जुलाई का लो ये हो चुका है, हम ऑलरेडी फिफ्टींथ पे, अगर कोई बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं आती है तो 975 होल्ड रहने वाला है, और अगर होल्ड रहेगा तो यही हमारे लिए सपोर्ट होगा जुलाई और अगस्त के लिए। तो ये हमें मंथली चार्ट से मालूम चलेगा, राइट। तो चलिए चलते हैं वीकली टाइम फ्रेम चार्ट पे, और उसको समझना एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर है क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ कि किसी भी चार्ट पे you know तेजी कोई बेवजह नहीं होती है। इसको समझने के लिए आपको पैटर्न्स ढूंढने पड़ते हैं, पैटर्न्स को समझने के लिए आपको काफ़ी ध्यान लगाना पड़ता है। यही हम अपने लर्निंग मेंबर्स को भी बताते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे, इसको अगर मैं लाइन चार्ट में कन्वर्ट कर दूँ तो सबसे पहला पैटर्न जो यहाँ पे बन रहा था वो ये पैटर्न था, क्लियर कट ब्रेकआउट था।
जो कि आपको भी अभी क्लियरली विजिबल हो जाएगा। ये क्लियर कट पैटर्न और क्लियर कट ब्रेकआउट था, इसको वापस से मैं कैंडलस्टिक पे कर देता हूँ और अगर इसी का target from the down side level आप निकालने की कोशिश करेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि इसने जो हाई लेवल से भी छुआ था अराउंड 550, ये इसलिए छुआ था क्योंकि ये नीचे डाउन साइड लेवल्स का पैटर्न का टारगेट कंप्लीट कर रहा था। और एक बार जब कोई टारगेट कंप्लीट हो जाता है ना दोस्तों, तो उसके बाद वो वापस से एक पैटर्न फॉर्मेशंस में हमेशा चार्ट बजाते हैं। तो ये पैटर्न फॉर्मेशन एक और यहाँ पे हो रही थी, जिस पैटर्न फॉर्मेशन को हम यहाँ पे देख सकते हैं। ये पैटर्न फॉर्मेशन हमें क्लियर कट दिखा रही थी कि यहाँ पे आने वाले दिनों में कितनी बुलिशनेस ऊपर हो सकती है। इसीलिए अगर इस पैटर्न का हम नीचे से डाउन साइड टारगेट लेंगे तो नीचे से डाउन साइड टारगेट हमें मालूम चलेगा कि it is coming somewhere around 1400। एक सेकंड दोस्तों, ये हमें मालूम चलेगा कि ये जो रेजिस्टेंस है on the very short term हमें मिलने देखने के लिए मिलने वाला है 1460 से 1480। मैं यहाँ पे आपके लिए लिख देता हूँ, तो 1460 से 1480 ये हमें रेजिस्टेंस देखने के लिए मिलने वाला है आने वाले you know वीक्स में या आने वाले दिनों में। ये इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से मैक्सिमम अपसाइड जो हमें शॉर्ट टर्म के लिए देखने के लिए मिलेगी वो 11 से 13% की मिलेगी। अभी right now price is around 1254। यहाँ से अगर 11 और 11% या 13% की अपसाइड मूव देखने के लिए मिलती है तो 1460 1480 का हमें टारगेट देखने के लिए मिलेगा फॉर श्योर, राइट। ये पैटर्न्स की बात होगी। लेकिन अगर इसके बाद हम डेली टाइम फ्रेम पे शिफ्ट करें तो डेली टाइम फ्रेम पे दो चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी और वो है ये कि आपके लिए यहाँ पे अगर आप देख रहे होंगे मूविंग एवरेज ने बहुत अच्छा मीन रिवर्जन का वर्क किया है, कोई भी मूविंग एवरेज यहाँ पे ब्रीच नहीं हुआ है और moving average was showing very very positive result here. So ये मीन रिवर्जन के लिए आपको देखना पड़ेगा कि मीन रिवर्जन आपका आएगा अराउंड समवेयर अराउंड 1020 1025 अगर मीन रिवर्जन यहाँ से आता है तो, अदरवाइज उसके ऊपर नाइन इलेवन हंड्रेड का भी मीन रिवर्जन आ सकता है। तो कोई भी डाउन साइड मूव डाउन साइड पे आपको मिलती है तो वो मीन रिवर्जन कहलाएगी। लेकिन एक सेकंड के लिए अगर मैं इंडिकेटर्स रिमूव कर दूं और ये ड्राइंग भी रिमूव कर दूं तो आपको यहाँ पे मालूम चलेगा कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस भी प्ले हो रहा था, जो रेजिस्टेंस का आज हमें एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिला है। ये रेजिस्टेंस यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था दोस्तों, ये आपको क्लियर कर देखने के लिए मिल रहा है जिसका हमें ब्रेकआउट। तो इसका मतलब है कि ये वापस से जो रेजिस्टेंस था ना, ये रेजिस्टेंस हमारा सपोर्ट कन्वर्ट हो सकता है possibly, not exactly but possibly, और ये सपोर्ट मिलेगा हमें 1120, 1100, 1120 से 1100, 1100 की रेंज में। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 1100, जस्ट होल्ड ऑन गाइस, यहाँ पे ये मैं लिख देता हूँ कि 1120 से 1100 की रेंज जो आपकी रहेगी वो सपोर्ट रेंज रहेगी फॉर द शॉर्ट टर्म। और ये सपोर्ट रेंज आपको देखना है अगर आपको ये बाय करना है तो। करंट लेवल्स पे तो मैं बिल्कुल भी किसी को सजेस्ट नहीं करूँगा बाय करने के लिए, चाहे आपको 1400 का टारगेट कल ही क्यों ना मिल जाए।
मैं 1400 के टारगेट के लिए मैं नीचे का you know 100, 150 का रिस्क नहीं लूँगा फॉर श्योर, क्योंकि जो इसका स्टॉप लॉस बनेगा वो 930 के आसपास का बनेगा, which I do not want. तो अगर आपको बाय करना है, फ्रेश एंट्री करना है, अगर आपको CDSL मौका देता है तो 1120 से 1100 के बीच में बाय करने की बिल्कुल कोशिश करिएगा। और इसी के साथ मैं आपको एक और इसमें छोटी सी चीज़ दिखाना चाहता हूँ, विच इज़ RSI। अगर इसका RSI हम देखेंगे on the weekly time frame, इसको एक बार मैं कन्वर्ट कर देता हूँ वीकली टाइम फ्रेम, तो आपको मालूम चलेगा boss everything is crystal clear. क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर आपने RSI का सपोर्ट चेक किया हो तो RSI ने बहुत ब्यूटीफुल सपोर्ट लिया है और यही इसके रेजिस्टेंसेस थे। But, but, but the point is now this time it is not going to touch this resistance here because it will cross above the 100, and which is very, very rare. In fact, I haven't seen, you know, much of these kind of cases. तो आपके लिए यहाँ पे क्या है कि ये अब ये रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट नहीं रह गया, आपके लिए इंपॉर्टेंट है 1400, uh, 1460, 1480 लेवल्स, वहाँ से CDSL में आपको प्रॉफिट बिल-, बिल्कुल बुक करना चाहिए। और जब कभी भी ये नीचे आता है ऑन दी डाउन साइड या RSI, तब आपको एक बार बाय करने का अटेम्प्ट करना चाहिए। लेकिन अगर इसके बाद वाले टाइम फ्रेम चार्ट में चलते हैं तो जो आज ये, जो आज इतना मोमेंटम आया ना गाइज, ये मोमेंटम कोई बेवजह नहीं था। ऑफकोर्स एक पैटर्न था यहाँ पे, जो पैटर्न का टारगेट कंप्लीट हुआ है, this was a inverted head and shoulder pattern, and इस हेड एंड शोल्डर पैटर्न का टारगेट जो कंप्लीशन यहाँ पे हुआ है ना, this was exactly the same point जहाँ पे टारगेट कंप्लीशन हुआ है। ये इसने जो टारगेट कंप्लीट किया है, इसके बाद देखना होगा कि 1440 है डायरेक्टली यहाँ से, 1460 है डायरेक्टली यहाँ से जाता है, जो हमने पहले टारगेट्स देखे थे कि यहाँ पे कोई पैटर्न बनाने के बाद जाता है, वो हमें देखना ज़रूरी होगा, राइट। वो हम बिल्कुल देखेंगे, जज करेंगे। लेकिन अभी के लिए हाल फिलहाल करंट मार्केट प्राइस पे गाइज इसको बिल्कुल भी बाय मत करिए, दूर रहिए। अगर ये ऊपर 1460, 1480 जाता भी है तो जाने दीजिए, there are much opportunities, much better opportunities where you can trade, क्योंकि यहाँ पे सेफ्टी कम है, रिस्क मतलब यू नो सेफ्टी कम है। ऑफकोर्स मोमेंटम इज अच्छा है, लेकिन मोमेंटम के साथ सेफ्टी नहीं है। So that is why I would not suggest to buy CDSL at the current market price. Wait for the correction till 1100, 1130 at least, then go ahead and buy. Thank you.